Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम एक story पढ़ेंगे और story का टाइटल है The Proud Rose. Proud means घमंडी, जिसको अपने ऊपर घमंड होता है, और रोज है गुलाब का फूल, तो घमंडी गुलाब का फूल। और इस story के माध्यम से हम बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे। एक तो हम रीडिंग प्रैक्टिस करेंगे, वर्ड बाय वर्ड एक एक शब्द का कैसे उच्चारण करते हैं, और न्यू वर्ड मीनिंग सीखेंगे जिससे आपकी vocabulary बढ़ेगी। साथ में कुछ ग्रामर स्ट्रक्चर आएंगे तो वो मैं समझाती हुई चलूंगी, उससे आपको क्लियरली समझ आ जाएगा कौन सा स्ट्रक्चर कैसे यूज करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की story The Proud Rose, घमंडी गुलाब का फूल। ये द है तो ये एक आर्टिकल होता है ए एन द। द हम तब यूज करते हैं जब किसी स्पेसिफिक चीज की बात कर रहे होते हैं, पर्टिकुलर चीज की बात कर रहे होते हैं। तो ये हम किसी भी गुलाब के फूल की बात नहीं कर रहे, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं घमंडी गुलाब के फूल की, इसलिए यहाँ पे द आर्टिकल यूज है। वैसे भी जब भी आप कोई भी नाउन लिखते हो, संज्ञा, संज्ञा के आगे हमेशा आर्टिकल होना चाहिए, या ए या एन या द। तो यहाँ पे द यूज हुआ है, The Proud Rose, क्योंकि जो रोज है वो क्या है, संज्ञा, और प्राउड उसको डिस्क्राइब कर रहा है, एडजेक्टिव है, और ये है आर्टिकल। तो ये नाउन हो गया। नाउन को क्या डिस्क्राइब कर रहा है, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव विशेषण होते हैं जो कि विशेषता बताते हैं, तो ये हो गया एडजेक्टिव। और हमेशा जो नाउन होता है उससे पहले हम यूज करते हैं आर्टिकल। तो द की एक स्पेसिफिक घमंडी गुलाब की बात हो रही है, तो The Proud Rose. तो अब story ऐसे शुरू होती है, वंस अपॉन अ टाइम। अब पंक्चुएशन मार्क है कॉमा, तो यहाँ कॉमा का मतलब होता है थोड़ा रुकिए पढ़ते टाइम, रीडिंग जब हम कर रहे हैं तो थोड़ा सा यहाँ पे रुकेंगे, पॉज देंगे। वंस अपॉन अ टाइम, एक समय की बात है, there was a beautiful rose plant in a garden. There was a, वहां एक था, तो देयर मतलब वहां था एक ब्यूटीफुल रोज प्लांट, एक सुंदर रोज गुलाब प्लांट पौधा, एक सुंदर गुलाब का पौधा, इन अ गार्डन, गार्डन बगीचा, इन में, तो एक बगीचे में। तो अब इसका पूरे सेंटेंस का ये मतलब बना, once upon a time there was a beautiful rose plant in a garden. एक समय की बात है, एक बहुत ही सुंदर गुलाब का पौधा था एक बगीचे में। One rose flower on the plant was proud of its beauty.
वन रोज फ्लावर, एक गुलाब का फूल। तो अभी पिछली लाइन में हमने बात करी गुलाब के पौधे की, अब उसी पौधे में एक गुलाब का फूल ऑन द प्लांट, उस पौधे में वॉज प्राउड, घमंड, घमंडी था, ऑफ इट्स ब्यूटी, किस बात का घमंड था उसको? अपनी, इट्स अपनी ब्यूटी सुंदरता, अपनी सुंदरता पर। One rose flower on the plant was proud of its beauty, एक गुलाब का फूल जो कि उस पौधे में उगा हुआ था वो उसको घमंड था अपनी सुंदरता पर। हाउएवर, फिर से यहाँ पे कॉमा है तो थोड़ा सा रुकिए, पॉज दीजिए। However it was disappointed, disappointed that it was growing next to an ugly cactus. However हालांकि, it was disappointed, it use किया गया है, ये प्रोनाउन है जो यूज किया गया है उस गुलाब के पौध, गुलाब के फूल की तर-, तरफ। वो क्या बोल रहा है? इट वॉज डिसअपॉइंटेड, वो निराश था, तो उदास था। क्यों था उदास? That it was growing next to an ugly cactus, क्योंकि वो बड़ा हो रहा था, ग्रोइंग बड़ा हो रहा था। नेक्स्ट टू का मतलब होता है पास में, बगल में। To an ugly cactus, ugly का मतलब होता है भद्दा, जो दिखने में अच्छा नहीं है। और कैक्टस, कैक्टस ना एक पौधा होता है, आपने देखा होगा जिसमें कांटे कांटे होते हैं, ग्रीन कलर का होता है, ज्यादातर डेजर्ट प्लांट होता है ये। तो उसको किस चीज का, किस चीज की निराशा थी या उदासी किस बात की थी कि वो जब बड़ा हो रहा है तो किसके साथ बड़ा हो रहा है, साथ साथ में कौन है उसके? कैक्टस, जो कि बहुत ही भद्दा है और वो तो अपने आप को बहुत ही सुंदर समझता है, तो उसको इसका घमंड भी था और इस बात की निराशा थी कि वो किसके साथ बड़ा हो रहा है, एक भद्दे से कैक्टस के पौधे के साथ। एवरी डे, कॉमा है, रुकिए, the rose would insult the cactus about its looks, comma, but the cactus stayed quiet. अब एवरी डे, हर रोज, द रोज, देखिए यहाँ पे रोज रोज, लेकिन ये अलग अलग लैंग्वेजेस के हैं। हर रोज हिंदी का हो गया और रोज है गुलाब के लिए। हर रोज द रोज वुड इंसल्ट, जो गुलाब का पौधा है, जो गुलाब का फूल है, वो इंसल्ट, बेइज्जत करना, बेइज्जती करना। किसकी बेइज्जती? द कैक्टस, उस कैक्टस की बेइज्जती करता था। अबाउट इट्स लुक्स, उसके लुक्स को लेकर। तो लुक्स का मतलब है कि वो कैसा दिखता है। कैक्टस बहुत ही भद्दा था दिखने में, तो उसके बारे में, उसकी लुक्स को लेकर वो हमेशा रोज उसकी बेइज्जती करता था। Every day the rose would insult the cactus. Every day हर रोज जो गुलाब है, गुलाब का फूल, वो बेइज्जती करता था कैक्टस की, उसकी लुक्स को लेकर कि वो कैसा दिखता है। कॉमा है। But the cactus stayed quiet, लेकिन जो कैक्टस है वो देखो क्वाइट की जो स्पेलिंग होती है Q U I E T, इसका मतलब तो होता है कि चुप रहना, शांत रहना, और एक होता है क्वाइट Q U I T E, तो वो अलग है उसका मतलब। तो क्वाइट का मतलब होता है ई टी जिसमें आता है उसको कहते हैं चुप रहना। Q U I T E quite boring, quite difficult, बहुत बोरिंग, बहुत डिफिकल्ट, तो वो दूसरी सेंस में यूज होता है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। इनको कहते हैं होमोफोन्स, जो कि सुनने में तो एक जैसे लगते हैं, प्रोनाउंसिएशन अगर आप बोलोगे, प्रोनाउंस करोगे, उच्चारण करोगे तो एक जैसे लगेंगे सुनने में, लेकिन मतलब उनका अलग अलग होता है, स्पेलिंग भी अलग अलग होती है। क्या बोलते हैं उनको? होमोफोन्स। होमो मीन्स सेम और phones mean phonetic sound, sound कैसा आता है उसका, तो इसलिए वो होमोफोन्स है क्योंकि वो सिमिलर साउंड प्रोड्यूस करते हैं। स्टेड क्वाइट, चुप रहा। तो कैक्टस जो है वो सुनता था रोज कितनी बेइज्जती करता है गुलाब का फूल उसकी, लेकिन वो फिर भी क्या रहता था, चुपचाप रहता था। ये तो कैक्टस की बहुत अच्छी क्वालिटी है, विशेषता है कि वो डिफिकल्ट टाइम्स में भी चुप रहता है, बहुत शांत स्वभाव का है। तो देखते हैं अब क्या हुआ आगे। ऑल दी अदर प्लांट्स, अब यहाँ पे मैंने दी इसलिए बोला है, वैसे इसको द बोलते हैं, लेकिन दी कब कब बोलेंगे, जबकि इसके आगे वाला जो वर्ड होता है उसका पहला वाला लेटर वॉवल साउंड प्रोड्यूस करता है। अगर वॉवल की साउंड आ रही है ए ई आई ओ यू, इसकी साउंड आ रही है तो दी पढ़ेंगे। तो all the other plants in the garden try to stop the rose from bullying the cactus, comma थोड़ा रुकिए, but the rose was too swayed by its own beauty to listen to anyone. अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है लाइंस क्योंकि इसमें बहुत सारे ग्रामर के स्ट्रक्चर है जो मैं आपको अभी बताऊंगी। ऑल दी अदर प्लांट्स, यहाँ पे आपको बता दिया उच्चारण को लेकर क्या है, आ, क्या अलग होता है। वैसे द बोलेंगे इसको हर जगह, अगर वो वॉवल साउंड के आगे आता है ए ई आई ओ यू तो अब इसको पढ़ेंगे the. All the other plants in the garden, बाकी सभी जो पौधे थे बगीचे में, tried to stop, try verb की फर्स्ट फॉर्म, ट्राई मतलब कोशिश, और ट्राइड इसका पास्ट टेंस हो गया, वर्ब सेकेंड फॉर्म, सेंटेंस है सिंपल पास्ट जिसको पास्ट इंडेफिनिट भी कहते हैं। ट्राइड कोशिश की, तो जो बाकी दूसरे पौधे थे बगीचे में उगे हुए उन्होंने कोशिश की टू स्टॉप रोकने की, द रोज फ्रॉम रोज के गुलाब को फ्रॉम बुलिंग द कैक्टस. अब बुली का मतलब होता है धमकाना। जो लोग बुली करते हैं दूसरों को, अपने से कमजोर लोगों को, किसी भी बात को लेकर वो दूसरों के ऊपर अत्याचार करते हैं। मेंटल अत्याचार हो सकता है, ठीक है, इमोशनल फॉर्म में हो सकता है, धमकाते हैं उनको, सीधे वर्बल तरीके से हो सकता है कि भाई बोलकर किस तरीके से बुली कर रहे हो, तो धमकाता था वो, क्योंकि वो रोज उसकी बेइज्जती करता था। तो बाकी लोगों ने, बाकी प्लांट्स ने, पौधों ने उसको मना भी किया फ्रॉम बुलिंग द कैक्टस, की वो कैक्टस को रोज ना धमकाए। तो इसका मतलब, बुली का मतलब होता है धमकाना। But the rose was too swayed by its own beauty to listen to anyone. जब भी टी डबल ओ और टी ओ एक ही सेंटेंस में आता है तो उसका मतलब क्या बनेगा? देखो, but the rose was too swayed by its own beauty, लेकिन जो गुलाब का फूल था वो तो अपनी ही सुंदरता को लेकर इतना प्रभावित था। स्वे, प्रभावित होना, स्वेड, प्रभावित होना या बह जाना अपनी सुंदरता, बस अपनी सुंदरता के बारे में ही सोचना। तो लेकिन जो रोज है, गुलाब है, वो तो इतना प्रभावित था अपनी सुंदरता के लिए कि वो किसी की बात सुनता ही नहीं था। अब इसका नेगेटिव मीनिंग होता है डबल टी डबल ओ और टी ओ जब एक ही सेंटेंस में आ जाते हैं, जैसे कि आप बोल सकते हो I am too good to ask anyone, मतलब कि मैं इतना अच्छा हूं कि मुझे दूसरों को पूछने की जरूरत ही नहीं है। तो नेगेटिव सेंस हो रहा है इसका, too good to do something, इतना अच्छा होना कि दूसरे की हेल्प ही ना लेना। तो यहाँ पे ये क्या है, too swayed by its own beauty, अपनी सुंदरता से इतना प्रभावित था, टू लिसन टू एनीवन, कि वो किसी दूसरे की बात को सुनना पसंद ही नहीं करता था। तो ये ध्यान रखिए, टी डबल ओ और टी ओ जब एक ही लाइन में आ जाता है तो नेगेटिव सेंस होता है उसका। वन समर, कॉमा है, रुकिए, a well in the garden dried up. एक गर्मी के दिन क्या हुआ, अ वेल, वेल का मतलब होता है कुआं, इन द गार्डन बगीचे में, ड्राइड अप, ड्राई सूखना, dry first form of verb, dried है उसका past tense, second form of verb, dried सूख गया। एक कुआं जो है जो कि उसी बगीचे में था वो सूख गया। And there was no water for the plants, और कुछ भी पानी नहीं था, था वॉज था, फॉर द प्लांट्स, पौधों के लिए कोई पानी नहीं रहा उस बगीचे में, क्योंकि क्या था, जो कुआं था वो बिल्कुल सूख गया, उसमें पानी खत्म हो गया, तो पौधों के लिए पानी नहीं बचा।
The rose slowly began to wilt. अब देखिए जो बिगिन होता है वो फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, begin, began second form, begun third form of verb, begin, began, begun. तो ये हो गया वर्ब सेकेंड फॉर्म। तो जिसमें भी वर्ब सेकेंड फॉर्म लगती है वो सेंटेंस होता है पास्ट इंडेफिनिट या सिंपल पास्ट टेंस। तो रोज जो है, रोज का फूल slowly began to wilt. Wilt का मतलब होता है मुरझाना। तो जब उसको पानी नहीं मिलेगा तो धीरे धीरे उसके जो फूल की पंखुड़ियां थी वो मुरझाने लग गई। द रोज, तो वो जो गुलाब था वो धीरे धीरे, स्लोली धीरे धीरे बिगैन शुरू हो गया, टू विल्ट मुरझाना। तो धीरे धीरे गुलाब मुरझाना शुरू हो गया क्योंकि उसको पानी नहीं मिला। The rose saw a sparrow dip its beak into the cactus for some water. तो रोज ने क्या देखा? द रोज सॉ, सी का पास्ट टेंस है सॉ। देखा कि एक स्पैरो, स्पैरो एक चिड़िया का नाम है जिसको गौरैया बोलते हैं, डिप इट्स बीक, कि उसने देखा कि एक गौरैया ने बीक चोंच और डिप डुबोई, अपनी चोंच डुबोई इनटू द कैक्टस, कैक्टस के अंदर, फॉर सम वाटर, थोड़े से पानी के लिए। अब आपको ये पता होगा कि जो कैक्टस प्लांट होता है वो डेजर्ट प्लांट है, वो अपने में पानी स्टोर करके रखता है। तो जो गौरैया है उसने, चिड़िया ने अपनी चोंच को कैक्टस प्लांट में डुबोया थोड़ा सा पानी पीने के लिए। The rose then felt ashamed for having made fun of the cactus all this time. अब ये जो दृश्य देखा, जब ऐसा देखा रोज ने, तब उसको बहुत ही सॉरी फील हुआ, बहुत ही शर्मिंदगी महसूस हुई। The rose then felt ashamed. Ashamed का मतलब होता है शर्मिंदा होना, जो भी उसने गलत काम किया था उसका पछतावा होना। तो यहाँ पे वो शर्मिंदा हो गया। उस फील मतलब महसूस होना, शर्मिंदगी महसूस हुई उसको, for having made fun of the cactus, कि उसने अब तक फन मजाक उड़ाया था कैक्टस का, ऑल दिस टाइम, इस पूरे समय, ऑल दिस टाइम इस पूरे समय। तो पूरे सेंटेंस का ये मतलब हुआ यहां से, the rose then felt ashamed for having made fun of the cactus all this time. तो इस बात, जब उसने ये दृश्य देखा कि एक चिड़िया अपनी चोंच डुबोकर कैक्टस से पानी पी रही है, तो ये देखकर उसको शर्मिंदगी महसूस हुई अपने बिहेवियर पर, for having made fun of cactus, की उसने कैक्टस का मजाक उड़ाया इस पूरे समय।
But because it was in need of water, comma, थोड़ा सा पॉज दीजिए, it went to ask the cactus if it could have some water. अब क्या हुआ, गौरैया को उसने देखा कि वो थोड़ा सा पानी पी रही है इस तरीके से, तो वो उसको भी तो पानी चाहिए था क्योंकि उसकी पत्तियाँ मुरझा रही है उस टाइम पे। But because it was in need of water, अब इट किसके लिए यूज है, गुलाब के लिए। गुलाब था इन नीड ऑफ वाटर, आवश्यकता किसकी, पानी की, क्योंकि अब गुलाब को भी पानी की आवश्यकता थी। इट वेंट, गो का पास्ट टेंस है वेंट, सो जो गुलाब है वो गया to ask the cactus, cactus से पूछने के लिए, इफ इट कुड हैव, अगर वो ले सकता है, कुड ले सकता है, सम वाटर, कुछ पानी। तो अब वो पहले तो वो उसका मजाक उड़ाता था और अब जब खुद परेशान हो गया, खुद जरूरत है, तो अब वो आ, उसके पास जा रहा है उससे हेल्प मांगने के लिए, कैक्टस के पास। द काइंड कैक्टस, अब कैक्टस जो है वो बहुत ही दयालु किस्म का है। द काइंड कैक्टस अग्रीड, तो जो अग्री का मतलब हुआ अग्री सहमत, और अग्रीड सहमत हो गया, तो दयालु कैक्टस सहमत हो गया। And they both got through summer, और वे दोनों गॉट थ्रू मतलब कि मुसीबत से बाहर आ जाना, ठीक है। तो क्या मुसीबत है कि पानी खत्म हो गया है दोनों के लिए, सबके लिए, सारे पेड़ पौधे जो भी हैं उस बगीचे में लगे हुए, तो ये दोनों जो हैं ये बुरे समय से या फिर बाहर निकल आए गर्मी से, गर्मी के महीने चल रहे हैं तभी यहाँ पे पानी खत्म हो गया है उनके कुएँ में, तो वो इस गर्मी से बाहर निकल आए एज फ्रेंड्स, और क्या हो गया उनमें दोस्ती हो गई दोनों में। तो अब जब उसकी हेल्प मिल गई और गुलाब ने भी थोड़ा सा पानी पी लिया तो थोड़ा सा उसको अच्छा लगा, और इस तरीके से एक दूसरे की हेल्प करके ही तो मुसीबत से बाहर निकलते हैं। तो जब यहाँ पर भी उसको मदद मिली तो दोनों के दोनों में दोस्ती हो गई। तो इसका मॉरल जो है स्टोरी का वो है, बहुत ही अच्छा मॉरल है, नेवर जज someone by the way they look. Never कभी नहीं, जज राय बनानी चाहिए, समवन किसी के लिए, कभी भी किसी दूसरे के लिए राय नहीं बनानी चाहिए। Never by the way they look, कि वो किस तरह से दिखते हैं, सिर्फ देखने की वजह से कोई कैसा दिख रहा है उसकी वजह से हमको राय नहीं बनानी चाहिए। सबसे ज़रूरी बात होती है इंसान का नेचर कैसा है, उसकी बिहेवियर कैसा है। अगर बिहेवियर अच्छा है तो सब अच्छा है। ऐसा हो सकता है कि कोई आपका जो फ्रेंड है वो सिर्फ दिखने में तो बहुत अच्छा है, बाकी घमंडी है, किसी की हेल्प ही नहीं करता है और बुली भी करता है, दूसरों को धमकाता भी है। तो ये तो सारी की सारी कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट्स जो है बहुत गंदे हैं, है ना। तो सबकी जो हेल्प करता है, अच्छे तरीके से बोलता है, शांत स्वभाव का होता है, वो तो सबका फ्रेंड भी बन जाएगा बहुत ही ईजीली।
और जो इस तरीके से घमंडी लोग होते हैं उनको तो हमेशा नीचा देखना पड़ता है। जैसे कि गुलाब को अपनी सुंदरता पर घमंड था, लेकिन जब कठिन समय आया तो मदद भी उसको कैक्टस ने करी। तो जो लोग दयालु होते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं और शांत स्वभाव के होते हैं, तो वो भी अच्छे होते हैं, चाहे दिखने में वो कैसे भी हों। तो कभी भी अपनी राय हमको दूसरों के लुक्स के ऊपर बेस्ड होकर नहीं बनानी चाहिए। तो आई होप आपको आज की story पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट एक छोटा सा देकर बता सकते हैं आपको story कैसी लगी। Thank you everybody for watching. See you in the next video.